नमस्कार, आप देख रहे हैं The Janta Live और मैं हूं आपके साथ नलिनी। इस वक्त मैं मौजूद हूं गुजरात में और सोने की चाली के नाम से ये इलाके को जाना जाता है बिरजू नगर। खास बात क्या है कि हम आपको बताएंगे, उससे पहले हम आपको बता दें कि आज एक बेहद अलग और संवेदनाशील कहानी हम आपका लेके आए हैं। वो कहानी एक ऐसे इंसान की है जिसे लगभग देश ही नहीं पूरा विदेश जानता है। दौरा कराएंगे उसके घर का, जानेंगे उससे कि साल 2002 में क्या हुआ था। वो साल जब गुजरात में दंगे हुए थे। godhara kand के बाद से ही गुजरात जल उठा था। गुजरात में ऐसी तस्वीरें वायरल हुई जिसके बाद लोग डरे और सहमे हुए थे। वो godhara kand जिसे आज तक लोग एक भयानक रूप में ध्यान रखते हैं। आगे की ओर लेके चलते हैं आपको और उस शख्स से मिलाएंगे। उससे पहले आपको ये बताएंगे कि किस तरह गुजरात के 2002 के दंगे लोगों के मन में भय का डर कर गए। ये घर है उस शख्स का। godhara kand के बाद जब भी हम फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम या फिर किसी भी सोशल मीडिया साइट पर 2002 के दंगे डालते हैं तो दो तस्वीरें हमें देखने को मिलती हैं। पहली तस्वीर है अशोक परमार यानी कि ashok mochi जी की, वहीं दूसरी तस्वीर है Qutubuddin Ansari जी की। वो दो तस्वीरें बयां करती हैं पूरा godhara kand, जहां ashok mochi हाथ में लोहे की रॉड लेकर और सर पे भगवा पट्टा लेकर एक भयानक तस्वीर के रूप में वायरल हुए। वहीं दूसरी ओर कुतुबुद्दीन जी हाथ जोड़कर कहीं ना कहीं बस ये कहते नजर आए कि मुझे बचा लिया जाए, हमारे परिवार को सुरक्षित कर दिया जाए। ये घर है मेरे पीछे कुतुबुद्दीन जी का। अंदर चलेंगे, इस घर का दौरा कराएंगे, साथ ही उनसे बात करेंगे कि किस प्रकार 2002 के बाद उनकी ज़िंदगी बदल गई। 20 साल हो चुके उस हादसे को। चलिए उनके पास चलते हैं। नमस्ते सर, बैठे। और हमारे साथ बातचीत करने के लिए Qutubuddin Ansari जी मौजूद हैं। सर, सबसे पहले तो आपका, अ, स्वागत है हमारे चैनल The Janta Live में। और देखते आ रहे हैं आपकी कहानी अलग-अलग प्लेटफॉर्म्स पे। साल 2002, उसके बाद आपकी ज़िंदगी कैसे बदल गई और वो जो तस्वीर थी जिसमें आप हाथ जोड़कर खड़े नजर आए थे और बस दिख रहा था कि किसी भी तरीके से जान बचाने की गुहार लगा रहे थे, उस हादसे के बारे में जो आपने अपनी आंखों से देखा हमारे दर्शकों को बताइए।
वो एक सच्ची घटना थी और दुनिया ने उसे देखा और गलत को गलत भी कहा दुनिया ने।
और दुख की बात यह है कि वो हमारे गुजरात जैसे शहर में घटना घटी वो, उसका हमें ज़िंदगी भर दुख रहेगा। लेकिन आज गुजरात वापस अपनी रिकवरी में है और वापस भाईचारा हमारे गुजरात के अंदर बना हुआ है। पॉलिटिकल लोग, कुछ लोग इसको वापस अपनी दुकान चालू रखने के लिए, अपने आप को मार्केट में रखने के लिए इसका मिसयूज़ होता है, लेकिन पब्लिक जो है, कॉमन जो जनरल जो गुजरात के लोग हैंगे, उन लोगों के अंदर ऐसी कोई बात नहीं है। वो आज भी भाईचारे की तरह मिलते हैं, कारोबार से जुड़े ले हैं, यार दोस्त जुड़े हुए हैं और ऐसा कहीं नज़र से देखने में तो कहीं पर भी नहीं आता हैगा। मालिक का करम है, आप भी गुजरात नॉर्मल है।
सर, 2002 के जो दंगे थे वो आपने अपनी आँखों से देखे और पूरा जो मंजर था बेहद डरावना था। क्या उस तर, उस वक्त आपने एक्सपीरियंस किया और वो लगातार जो 2-3 दिन तक दंगा चला उस वक्त किस तरीके के हालात गुजरात में बने हुए थे, वो बताइए।
गुजरात में दंगे इससे पहले भी कई बार हुए थे, मगर वो जो दंगे हुए उसके अंदर सिस्टम जो था वो बिल्कुल बिल्कुल यानी काम करना नहीं चाह रहा था या उससे हो नहीं पा रहा था या कंट्रोल नहीं हो पा रहा था उनसे, जो भी था बेरा, लेकिन वो बहुत दो चार दिन तक का बहुत मामला ख़राब था और काफ़ी नुकसान हुआ। लोगों को इतनी उम्मीद नहीं थी कि गुजरात में इससे पहले दंगे हुए, एक एक आध दिन में नॉर्मल हो जाता था और छोटी छोटी घटना घटती थी, लेकिन इतने लोग मारे जाएंगे, लगभग मेरा जहाँ तक सुनने में आया कि पाँच सात हज़ार से ज़्यादा लोग मरे थे और काफ़ी प्रॉपर्टी का लोगों का नुकसान हुआ था।
हम्म।
और वो आज भी कई बस्ती ऐसी जो नहीं बन पाई फिर से, जो लोग अपना परिवार छोड़ के आ गए हैं तो वो लोग मुस्लिम एरियो में जाके अभी रह रहे हैं और जो हिंदू भाई हैंगे वो लोग उनको वापस बुलाने की कोशिश करते हैं, मगर वो डर इतना उन लोगों के दिमाग में रह गया आएगा और इतना यानी घबराए हुए हैंगे कि वो विश्वास जो है वो धीमे धीमे करके ही बनेगा, जैसे जैसे वक्त जाएगा वैसे वैसे बनेगा। आज वो रिकवरी में है, बन रहा हैगा लोग, हाँ, लोग एक दूसरे के वापस संपर्क में है और धीमे धीमे करके आसानी से अपनी अपनी जगह पे सब रहने चले गए, नॉर्मल ज़िंदगी में चले गए।
जी।
और अभी फ़िलहाल ऐसा कुछ नहीं दिखता हैगा कि ऐसा होगा कुछ।
सर, आप दंगों से पहले क्या करते थे और अब आप क्या करते?
मैं दंगे से पहले भी सिलाई काम करता था और आज भी सिलाई काम करता हूँ बहन।
हम्म।
उस वक्त मैं कंपनी में काम करता था, वहाँ उस टाइम पे जो भी हालात थे उस टाइम के थे, मगर फिर मेरी तस्वीर के बाद से मेरे को थोड़ा डर सा बना रहता था और हालात भी ऐसे हो गए थे और मुझे डर लगा रहता था, तो मैं कुछ समय के लिए कलकत्ता चला गया था।
जी।
कलकत्ता में भी मैं सिलाई काम ही करता था। फिर यहाँ के दोस्त यारों से मेरी बातचीत होती रहती थी, मेरे रिश्तेदारों से, मेरी मम्मी से, मेरे बड़े भाई से। तो ये लोग मुझे समझाते थे कि बेटा नॉर्मल है यहाँ पे, अब ऐसा कुछ नहीं है, आ जाओ अपनी जगह पे वापस। तो मैं मेरा परिवार लेके गया था और परिवार लेकर वापस एक आध साल के अंदर मैं वापस आ गया था।
और आके गुमनाम ज़िंदगी जी रहा था। लेकिन कब तक गुमनाम रहता, कोई ना कोई कोई ना कोई लोग मुझे ढूँढने तो शुरू, कलकत्ता में लोग ढूंढ रहे थे मुझे, कहाँ चला गया, कहाँ है, कहाँ नहीं है। कहीं ना कहीं से उनको मालूम पड़ा कुतुबुद्दीन गुजरात में ही है। और फिर वापस मेरे को लोगों के सामने आना पड़ा और वो धीमे धीमे करके आज तक चल रहा है।
सर, आपने डर का जिक्र किया, मगर अगर उस तस्वीर की बात करें जिस तस्वीर को आज से 20 साल पहले वायरल होते देखा गया godhara kand के बाद, उसमें आप हाथ जोड़ते और आंखों में पानी, कहीं ना कहीं एक डर था आपके अंदर कि बस जान बच जाए, परिवार बच जाए। तो फिर डर किस चीज़ का था? आपने कहा कि मैंने डर की वजह से गुमनामी की ज़िंदगी जी और कहीं ना कहीं डर से ही मैं गुजरात से चला गया।
डर जो था बहन, वो इतना दर्दनाक हमने हमारी नज़रों से मंजर को देखे हुए थे, क्योंकि इस तरीके से था कि हमने कभी उस, कभी तसव्वुर भी नहीं करा होगा कि ऐसा भी कभी हो सकता है कि इंसान इंसान के लिए इतना भयानक हो सकता है।
हम्म।
यानी मानवता नाम की चीज़ें नहीं दिख रही थी उस टाइम पे। और जो भी नज़र के सामने दिख रहे थे वो लोगों के सर पे भी जैसे खून सवार था, यानी बिल्कुल कोई चीज़ को समझने को तैयार नहीं थे, कोई चीज़, यानी अजीब सा माहौल था। वो लोग भी इंसान थे कि कौन थे मुझे नहीं मालूम, लेकिन इंसान की शक्ल में दिख रहे थे कि वो इंसान ही थे, मगर इंसान ऐसे नहीं होते जिस तरह से उस वक्त उन लोगों ने तांडव करा था।
जी।
छोटे छोटे बच्चे थे, घरें जल रहे थे लोगों के, मकान जल रहे थे, रोड पे धुआं धक्कड़, चारों तरफ आग ही आग दिख रही थी, जहाँ तक नज़र जा रही थी वहाँ तक धुआं दिख रहा था। उस चीज़ को लेके बहन हम लोग को लगभग चौदह पंद्रह कलाक से ज़्यादा हो गई थी और उनको हमारी हेल्प को, हमारी मदद को कोई भी आसान नहीं लग रहा था कि कोई हमारी, हम यहाँ से ज़िंदा निकल पाएंगे। मगर ज़िंदगी अल्लाह के हाथ में हैगी, इसके लिए हमको यूँ था कि कुछ ना कुछ अल्लाह हमारी मदद करेगा। हम एक रूम के अंदर छुपे हुए थे, रैपिड एक्शन फोर्स का वहाँ से पेट्रोलिंग का राउंड निकला और रैपिड एक्शन फोर्स को मैं देख रहा था लेकिन वो मुझे नहीं देख रही थी।
हम्म।
लेकिन मैंने उनको हिम्मत करके आवाज़ मारा और वो लोगों को गाड़ी ब्रेक करना हुआ। वो लोग गाड़ी ब्रेक करके नज़र इधर उधर घुमाए तो मैं जहाँ से उनको देख रहा था, मैं थोड़ा आगे एकदम फ्रंट पे आ गया उनको, ताकि मैं उनको दिखूँ।
हम्म।
तो वो जब मैं एकदम फ्रंट पे आके जब उनकी और मेरी नज़र मिली तो मैं उनके आगे दोनों हाथ फोल्ड करके खड़ा हो गया।
तो उस वक्त आप अकेले थे?
मेरे साथ मेरी मिसिस थी और गोद में एक बच्ची थी मेरी, जिसकी अभी दो साल पहले शादी करी मैंने।
हम्म।
वो बच्ची मेरी गोद में थी, चार एक साल की थी वो उस टाइम पे वो। और मैं वो रैपिड एक्शन फोर्स के सामने दोनों हाथ फोल्ड करके खड़ा हो गया कि साहब हमारी मदद करो, हम कल से परेशान हैंगे और इस तरीके का माहौल है और कोई से भी हमको कोई उम्मीद नहीं दिख रही हैगी। रैपिड एक्शन फोर्स के मन में भी मालिक ने बात डाली और उनको भी शायद मेरी मदद के लिए ही भेजा गया था।
और वो लोग उसी टाइम पे एक्शन में आ गए और उन लोगों ने फटाफट अपने दूसरे कर्मचारियों को बुलाए और वो लोग जो सीढ़ी ऊपर आने की जहाँ पर मैं छुपा हुआ था, वो सीढ़ी पूरी जल रही थी, यानी कोई आदमी ऊपर भी नहीं जा सकता था और कोई आदमी नीचे भी नहीं उतर सकता था।
जी।
पूरी सीढ़ी के ऊपर टायर लगे हुए थे जलते हुए।
हम्म।
वो रैपिड एक्शन फोर्स ने वो टायर सब अपने बूट बूट बड़े बड़े बूट थे उनके, बूट से उन्होंने टायर को हटाया, सब लकड़ी से सीढ़ी क्लियर करी, मुझे बंदोबस्त के अंदर नीचे उतारा गया। और मुझे नीचे उतारने के बाद सेफ साइड में से पूछा कि आप कहाँ जाना चाहते हो गए, तो पीछे मैं जहाँ पे था वो एकदम बॉर्डर था और पीछे मुस्लिम बस्ती थी थोड़ी, लेकिन मुझे वो वहाँ से निकल के उतनी दूर जाना ही मेरे लिए एक रिस्क था।
अच्छा। हम्म।
मैं निकल नहीं, ये मेरा जूना दूसरा मकान है, वो मेरे पिताजी का मकान था जब मैं वहाँ रहता था।
तब भी आप यहीं रहते थे सर?
और मैं वहाँ से फिर वो रैपिड एक्शन फोर्स के बंदोबस्त में लगभग आधा किलोमीटर जैसा मुझे वो लोगों ने रन कराया कि आप जा सकते, जहाँ तक जाना चाहते हो हम खड़े हैं, आप जाइए। फिर मैं मुस्लिम बस्ती थी पीछे, वहाँ पर बड़े बड़े कदम से मेरे बच्चों को लेके मैं निकल गया। बस ये उस, उस वक्त की ये घटना सच्ची है कि
तो वो तस्वीर उसी वक्त की है?
ये तस्वीर उसी वक्त की हैगी, क्योंकि मुझे याद है जहाँ तक का कि मैं रैपिड एक्शन फोर्स के सामने हाथ फोल्ड करके खड़ा था और वो एक दो दिन पहले से दंगे चल रहे थे, तो मेरे शरीर शर्ट के ऊपर ब्लीडिंग भी है, मुझे चोट भी लगी है, ड्रेसिंग भी मेरा हुआ हुआ है, यानी एक दिन पहले भी मैं इंजर्ड हो चुका था, मगर मुझे ऐसा था कि जो होना था वो हो गया, अब इतना अंधेर नहीं है कि दूसरे दिन भी दंगे होंगे।
हाथ में पट्टी। जी। हम्म।
हम दूसरे रात को अपने वापस जहाँ पर था अपने जगह पर आके जो भी नुकसान नुकसान था उसको हम सेंटर में और मेरी मिसिस आ गए थे। मगर दूसरे दिन सुबह में फिर ये दंगे ये लोग वापस अपनी एक्शन में आए और वापस उन लोगों ने दूसरे दिन उससे ज़्यादा पब्लिक थी दंगा करने में, क्योंकि एक दिन जो पब्लिक थी वो जब जाके दंगा ये लोगों ने अपने घरों में या अपने सोसाइटियों में या अपने मोहल्ले में बताया कि हम तो ऐसा करें, कुछ भी नहीं था, कोई हमको बोलने वाला नहीं था, जो दिल में आ रहा था वो कर रहे थे हम, तो वो स्टोरी सुनने के बाद शायद और भी पब्लिक जुड़ गई थी, जो पहले राउंड में नहीं थी दूसरे राउंड में उससे ज़्यादा पब्लिक हो गई।
बाकी लोगों को भी हौसला अफजाई हो गई।
हाँ, यूँ यूँ हुआ कि भाई चलो ये तो हो क्या है, कुछ भी तो हुआ नहीं यार, अपने भी अब के दाम चलेंगे। तो दूसरे दिन तो पब्लिक का रस और भी ज़्यादा था।
सर, जब रैपिड एक्शन फोर्स आपको बचाने आई तो आपने कहा कि आप सीढ़ियों से ऊपर वाले मंजिल पे थे, तो आसपास के इलाके में भी और लोग मौजूद थे या सिर्फ आपका ही परिवार था?
नहीं, मेरा जो जहाँ पे जो मैं जिस जगह की बात कर रहा हूँ वो नीचे सब दुकानें थी और ऊपर रेसिडेंस का एक मकान था और वो एकदम फ्रंट पे था, यानी बस्ती के बिल्कुल जैसे ही बस्ती शुरू होती है ना, बिल्कुल रोड वाला जो मकान था वो मेरे मकान के सामने बिल्कुल रोड था, हाईवे था और वो हाईवे से गाड़ी जा रही थी और पीछे पूरी बस्ती थी, मगर वो बस्ती भी पूरी खाली हो चुकी थी, यानी जल चुकी थी, सब खाली हो चुकी थी।
जी। हम्म। हम्म।
ये एक दिन पहले पूरी बस्ती जल चुकी थी, मगर हम लोग बस्ती छोड़ के चले गए थे एक दिन पहले।
हम्म।
पर शाम होते रात होते ऐसा हुआ कि जो होना था वो हो चुका है अट्ठाईस तारीख को, अब नहीं होगा, अब धीमे धीमे अपने अपनी जगह पे चलें, क्या है क्या नहीं सब देखें, सामान क्या बचा है क्या नहीं बचा।
हम्म।
तो हम रात में वापस आ गए अट्ठाईस तारीख की रात में, और ये पहली तारीख के दिन सुबह में फिर दंगे ये लोग आ गए, तो मैं फंस गया उसमें।
मैं एक फेरी तो घर छोड़ दिया था, लेकिन मैं रात को वापस आ गया था। दूसरे दिन सुबह में फिर मैं यानी निकलने से पहले दंगई लोग आ गए तो मैं निकलना, और दंगइयों को तो था ही नहीं कि ऊपर कोई है, उनको तो दिमाग में ऐसा था कि पूरी बस्ती खाली हो गई।
खाली है।
हाँ, अगर उनको ज़रा भी इल्म होता कि ऊपर कोई है तो वो शायद जलाते बाद में, यानी मेरे को मार देते पहले, यानी पर उनके दिमाग में ऐसा था भी नहीं और मैं भी छुपा हुआ था, अपने आप का सो ही नहीं करा था कि मैं ऊपर हूँ।
मार दे।
तो वो लोगों ने सब जो जो जलाने का था वो सब जला रहे थे। नीचे बाइक का शोरूम था और ऊपर रेसिडेंस था मेरा।
साल 2002 से लेके साल 2022 में अब हम बैठे हुए हैं, मैं आपसे बात कर रही हूँ, लगभग 20 साल गुजर चुके हैं इस घटना को, लेकिन 28 फरवरी जब जब आती है तो आपके दिमाग में कोई डर होता है?
नहीं बहन, ऐसा कुछ नहीं हैगा।
जी।
सत्ताईस तारीख को जो गोधरा का बनाव बना उसके अंदर भी हमको दुख की बात हैगी कि इतनी बड़ी घटना गोधरा जैसे शहर में बनी और उसमें भी निर्दोष लोग मारे गए। क्या सच था क्या गलत था हम उस पर नहीं जाते, लेकिन जान तो उसमें भी गई, लोग उसमें भी मरे बहन, उसमें भी जिनके लोग के घर के लोग मरे हैं वो लोगों के घर को आज भी लोग याद करते होंगे।
हम्म।
किसी का बाप था, किसी का भाई था, किसी की माँ थी, किसी का बहन थी।
हम्म।
जिनके घर के लोग मरते हैं बहन, चाहे वो हिंदू हो चाहे मुस्लिम हो चाहे वो कोई भी धर्म से लफा हो, लेकिन घर का जो इंसान मरता है तो उसके घर वालों ही वो चीज़ को फील कर सकते हैं कि क्या गया हमारा।
सर इस हादसे को 20 साल गुजर गए हैं, लेकिन आज भी जब आप बात कर रहे हैं उस हादसे के बारे में तो जो आपके आंखों में आंसू उस तस्वीर में थे, आज भी वही आंसू उभर आते हैं।
जी। नहीं बहन, वो बात करते हैं तो सारी चीज़ें नज़र के सामने आ जाती हैं। और ये 20 साल के अंदर इतना सफ़र कर चुके हैं कि वो चीज़ हर छः महीने, दो महीने, चार महीने में कोई ना कोई के जरिए बात आती है बाज़ार में, क्योंकि पूरी सियासत ही देश की उस वक्त उसके बाद से बदला गई है।
हम्म।
चाहे उसको मार्केट में यानी कोई स्टेट से बोले कि नहीं बोले, लेकिन पूरी हिंदुस्तान की सियासत जो है, भारत देश की सियासत है, वो गुजरात से दम लग के ही चलती हैगी। चाहे गुजरात की अच्छाई हो तो भी लोग गुजरात मॉडल बोलते हैं, चाहे गुजरात की बुराई हो तो उसको भी लोग कहीं ना कहीं अपने प्लस माइनस के अंदर देखते हैं।
जी। हम्म।
तो गुजरात 2002 से पहले एक सामान्य गुजरात, अहमदाबाद गुजरात हिंदुस्तान का एक छोटा सा राज्य कहलाता था, लेकिन 2002 के बाद से गुजरात एक टॉप लेवल का राज्य कहलाने लगा है। नहीं, अच्छाई बुराई सब लोग उसकी नोट करते हैं कि अच्छाइयाँ क्या है गुजरात में और बुराइयाँ क्या है गुजरात में, ये सारी चीज़ें लोग नोट करते हैं और अपनी लाइफ को उसके ऊपर फोकस करके आगे सफ़र करते हैं।
सर, सियासत का जिक्र किया आपने, प्रधानमंत्री देश के गुजरात से आते हैं, गृह मंत्री गुजरात से आते हैं और अब चुनाव होने वाले हैं। क्या लगता है इस बार चुनाव में कौन सी जो सत्ता है, सत्ता पलट सकती है, क्योंकि भाजपा 27 साल से लगातार गुजरात में आ रही है?
हमको तो फिर सत्ता से अब कोई इतना इंटरेस्ट नहीं है, क्योंकि इतना वक्त गुजर चुका है कि भाजपा हो कि कोई हो, कोई और आएगी कभी।
हम्म।
उम्मीद रखते हैं कि उम्मीद पर दुनिया कायम है। अगर कोई आ जाती है तो देखेंगे उसके अंदर कितनी क्वालिटी है, क्या कर सकती है लेकिन
असदुद्दीन ओवैसी जी बहुत उभर कर आ रहे हैं और कह रहे हैं कि अगर वो आएंगे तो कहीं ना कहीं मुसलमानों के लिए एक मसीहे जैसे साबित होंगे।
नहीं, ऐसा कुछ नहीं हैगा, ऐसा कुछ नहीं हैगा।
हाँ।
ओवैसी साहब हों कि तोगड़िया साहब हों कि अमित जी साहब हों, ये सब अपनी अपनी दुकान चलाते हैं। लेकिन जो कॉमन जनरल जो लोग हैंगे उन लोगों को महंगवाड़ी बहुत हैगी बहन।
हम्म।
गैस का बाटला आप देखो आज की तारीख में बारह सौ रुपये का आता हैगा। मैं गैस वालों को जब पेमेंट करता हूँ तो एक सेकंड के लिए मेरा मन अंदर से दुखने लगता हैगा। लाइट का बिल देखो बहन आप, अभी हाल ही आप आपके आने के दस मिनट पहले आया, चार हज़ार पाँच हज़ार लाइट का बिल आता है। लोग कहीं ना कहीं कारोबार अपनी ज़रूरतें, लोग अपने शौक़ कम करके अपनी ज़रूरतें पूरी कर रहे हैं।
हम्म।
लोग शौक़ अपने कम कर दिए। पहले हफ्ते में एक बार घूमने फिरने जाते थे तो पंद्रह दिन में जाते हैं, कई लोग महीने में जाते हैं, कई लोग जाना छोड़ दिए, क्योंकि परिवार तो चलाना ज़रूरी है ना बहन।
सर ऐसी भी खबर है कि एक बार प्रधानमंत्री मोदी जी ने आपको इनवाइट दिया था मगर आपने जाने से इनकार कर दिया था।
नहीं, वो सद्भावना हमारे हाँ 2014 के अंदर शायद एक अहमदाबाद में प्रोग्राम हुआ था सद्भावना का, उसके अंदर लोगों को दावतनामा गया था, कई लोग उसमें आए थे, तो उसमें मेरे को भी एक दावतनामा आया था, मगर मेरा कुछ जाना ज़रूरी नहीं समझा कि भाई मेरे जाने नहीं जाने से कोई वहाँ पे कोई बहुत फ़र्क नहीं पड़ेगा।
सद्भावना जी। जी। मगर देश के प्रधानमंत्री बुला रहे थे,
नहीं, जब देश के प्रधानमंत्री नहीं थे वो, चीफ मिनिस्टर थे बराबर है, मगर कहने का मतलब कि मैं कोई भी पॉलिटिकली ऐसे मेरा को ऐसा लगा कि मेरा जाना कोई ज़रूरी नहीं है।
आपके चीफ मिनिस्टर तो थे। जी।
लोग गए थे, काफ़ी लोग गए थे, और एक एक साहब हमारे और भी गए थे जिन्होंने टोपी वगैरह पहनाई थी, तो साहब ने टोपी पहनने से ना बोल दिया था, तो उसमें मुझे ऐसा लगा कि अच्छा हुआ मैं नहीं गया, नहीं तो शायद और भी कुछ हो सकता था।
हम्म। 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 सर 20 साल बाद इस घटना के मैं आपसे बातचीत कर रही हूँ और अब ऐसा कहना है पॉलिटिकल लोगों का कि 2025 तक इस देश को हिंदू राष्ट्र बनाएंगे। क्या कहना है आपका इस बारे में?
नहीं बहन, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है, और लोग भले कुछ भी कहें, लेकिन ऐसा भारत देश के अंदर ऐसा इम्पॉसिबल है, कहीं से कहीं तक जगह नहीं है इसकी। और गंगा जमुना तहजीब यहाँ पर है, और हिंदू मुस्लिम के अंदर भी बहुत सारा भाईचारा है। लोग जब तक नहीं चाहेंगे ऐसा कुछ नहीं होगा, लोग ऐसा चाहते भी नहीं हैंगे। पॉलिटिकल लोग के सोचने से बोलने से अगर होता होता तो कब से कर देते वो लोग, ऐसी बात नहीं है बहन।
अगर हिंदू राष्ट्र बन जाता है तब भी आप यहीं रहेंगे?
हाँ बहन, कहाँ जाएंगे यहाँ से छोड़ के, यहीं रहेंगे। हमारे बाप दादा यहाँ दफन है, हम भी यहीं दफन होंगे भाई। हमारी मट्टी है, हमारा घर।
आपको कोई सुरक्षित जगह मिले जहां आप जा
कोई सुरक्षित जगह ऐसी, मरना हर जगह पे, मौत हर जगह पे है। और भारत जैसे देश में और मेरे अहमदाबाद जैसे घर में, मेरे घर में मेरी मौत आवे तो इससे बढ़ के मेरे लिए और क्या होगा।
सर तमाम दंगे के बाद आप कलकत्ता चले गए थे, फिर ऐसा क्या ख्याल आया जो आप वापस आपने अहमदाबाद की तरफ रुख किया, क्योंकि वहाँ की सरकार आपको हर सुख सुविधा दे रही थी?
लेकिन वो बराबर है, दुनिया के एतबार से सारी चीज़ें मुझे मिल रही थी, लेकिन जो मन को सुकून जिसको कहते हैं वो सुकून नहीं था। और सबसे बड़ा कारण वहाँ से आने का जो था वो मेरी बच्ची उस वक्त चार साल की थी और वो बच्ची उस वक्त कुछ समझती नहीं थी कि क्या है सही है, क्या है गलत, क्या है मुस्लिम, क्या है हिंदू, उसको कोई चीज़ का इल्म नहीं था। मुझे ये डर रहता था कि मेरी बच्ची कहीं ये कलकत्ता के अंदर बड़ी हो गई, पंद्रह सत्रह साल की हो गई, उस बच्ची के दिमाग में ये घर कर जाएगा कि हम लोग के साथ गुजरात में ऐसी घटना घटी तो हम लोग हमारा परिवार छोड़ के कलकत्ता आ गए। मैं नहीं चाहता था कि मेरे बच्चों के दिल में ऐसा कोई ख्याल आवे या ऐसी कोई बात दिमाग में रहे। तो मैं मेरी बच्ची को वापस अहमदाबाद लाया। मेरा जो भी विश्वास था, मेरा जो भी नुकसान हुआ, जो भी हुआ, कहने का मतलब कि मेरी अनमोल चीज़ यहाँ पर खुआई थी तो मैं उसको यहीं पर ढूंढूंगा ना, कलकत्ता में थोड़ी मिलेगा। मेरा विश्वास वापस मैंने यहीं बनाया। मेरे बच्चों को भी मैंने यही माहौल में बड़ा करा। हिंदू बच्चों के साथ मेरी बच्ची स्कूल भी जाती है, गरबे भी खेलती है ते स्कूलों के अंदर, और कोई भी त्यौहार होता है तो साथ में सेलिब्रेट करते हैं बच्चे लोग। और आज मेरी बच्ची के मन में ऐसी कोई बात नहीं है कि, कि कौन है हिंदू है, सब वो सबको फ्रेंड समझती है, सबको दोस्त समझती है, और नॉर्मल ज़िंदगी में मेरी बच्ची रहती है। और वहाँ से आने का मेरा सबसे बड़ा लक्ष्य था वो यही था बहन कि मैं मेरे बच्चे को अहमदाबाद के अंदर ही बड़ा करूँगा और इनको वही माहौल में खड़ा करूँगा ताकि ये लोग अच्छा बुरा जो भी होगा वो लाइव देखेंगे।
हम्म।
अगर अहमदाबाद में अच्छा है तो भी लाइव देखेंगे, बुरा है तो भी लाइव देखेंगे। आज रह रहे मेरे बच्चे नॉर्मल, लेकिन वहाँ पर अगर वो बड़े हो जाते तो शायद मैं उनको वो चीज़ नहीं समझा पाता जो अहमदाबाद के बिना कहे मेरे मेरे बच्चे समझ गए।
मगर सर, अहमदाबाद ने आपको इतना बड़ा दुख दिया था, वो चोटें कहीं ना कहीं आपके शरीर में नहीं आपके मन तक में जिंदा थी, फिर भी आपने कलकत्ता से वापस आए आप।
मेरे अहमदाबाद मेरा घर है, मेरा वतन है, मेरा शहर है, मैं यहाँ जन्म लिया हूँ। यहाँ की चोटें भी मेरे को फूल की तरह ही लगी बहन, ऐसे ही कोई बात नहीं है। जख्म वही देते हैं जो अपने होते हैंगे, मरहम भी तो उन्होंने ही दिया ना बहन।
आपने ashok mochi को माफ कर दिया लेकिन प्रधानमंत्री को नहीं।
नहीं बहन, माफ़ वाफ करने वाली बात अल्लाह के हाथ में है। कौन आदमी मन से पछताव करे तो माफ़ अल्लाह कर देता है, भगवान कर देते हैं। मगर अशोक,
ashok mochi के बुलाने पर आप गए, उनकी दुकान का उद्घाटन किया,
हाँ मुझे ऐसा लगा कि जाना चाहिए भाई।
मोदी जी के बुलाने पर नहीं गए।
अगर नहीं, वहाँ मेरा जाना ज़रूरी नहीं था, वहाँ तो बहुत सारे लोग थे, वहाँ पे मेरा जाना कोई ज़रूरी नहीं था। अशोक ने उसकी दुकान करा था, उसको शुभकामना देने गया, उसको मुबारकबाद दिया, एक चप्पल खरीद के लाया था वहाँ से मैंने, बस उसको मुबारकबाद दिया कि भाई अच्छे से रहो, खुश रहो। और वो उसके साथ बेन उसको कहीं ना कहीं बहुत दुख है इस बात का, वो चीज़ मैंने एहसास करी कि इसको दुख है। जब भी मुझे मिलता है तो मुझे उस वक्त बोलता था कि यार जो भी हुआ गलत हुआ, और मैं ऐसा मन का ऐसा नहीं हूँ, मगर उस वक्त जो भी था बहक गया मैं या गुस्से में था मैं, लेकिन मन का बहुत साफ़ है वो, और उसके मन में ऐसी कोई बात नहीं है।
तो मोदी जी को उस बात का कोई मलाल नहीं है, दुख नहीं।
वो तो भाई बड़े इंसान हैं, उनके बारे में मैं क्या बोल सकता हूँ। उनको मलाल भी होएगा तो वो जग जाहिर नहीं कर सकते। बड़े
क्यों वो रोते तो अक्सर हैं अपने दुख को जताकर,
अब वो उनकी बात है कि बहन उन
आए दिन रोते हैं, महिलाओं के दर्द को देखकर रो देते हैं, गुजरात का दर्द नहीं दिखा उन्हें।
भाई कभी जाहिर में तो हमने नहीं देखा, अकेले में उनको बेचैन करता हो तो नहीं कह सकता मैं।
सर एक और बात है कि उस वक्त जब दंगा हुआ और अब 20 साल से कोई दंगा नहीं हुआ, तब भी सत्ता में उन्हीं की सरकार थी, अब भी सत्ता में उन्हीं की सरकार है।
नहीं, अभी सिस्टम, सिस्टम अगर काम करे बहन तो कहीं पर भी दंगे नहीं हो सकते हैं। सिस्टम सिस्टम होता है, सिस्टम के अंदर इतनी ताकत होती है, इतना पावर होता है कि वो अपनी एंट्री अगर मारे ना तो चोर, गुंडे, लूखे सब डिसिप्लिन में आ जाते हैं, क्योंकि सिस्टम के अंदर कुदरत ने वो ताकत रखी है। वो सिस्टम काम किस तरह से कर रहा है वो किसी के कहने में करता है कि खुद करना नहीं चाहता है या उनकी मजबूरियाँ रहती हैं। अगर सिस्टम चाहे तो पॉसिबल है, हर चीज़ पॉसिबल है। सिस्टम के अंदर इतनी ताकत होती है कि बहन।
उसके बाद आपकी ज़िंदगी में बदलाव कैसे आया? क्योंकि आपने कहा कि कुछ वक्त तक बेखबर थे लोग मुझसे, लेकिन वो तस्वीरों को देखने के बाद लोगों ने आपको ढूंढने की कोशिश की, तो जब ढूंढा तो किस तरीके से आपकी ज़िंदगी में पहले के बाद परिवर्तन हुआ?
नहीं, वो जो तस्वीर मेरी मार्केट में आई, जैसे पहली तारीख को शायद ली गई थी वो तस्वीर।
आपको खबर थी सर कि इस तरीके की कोई तस्वीर ली गई है?
नहीं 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 बहन, मुझे ऐसी कोई खबर नहीं थी। पाँच या छः दिन के बाद मीडिया जब वो वायरल हो गई थी, दूसरे दिन जब गुजरात के दंगों की खबर पेपरों में छपी तो वो तस्वीर एकदम फ्रंट पे छपी लोगों ने, और उसके नीचे सारी स्टोरियाँ गुजरात की आई कि गुजरात में हालात ये चल रहे हैं।
जी। हम्म।
और उस तस्वीर को लेकर मीडिया के अंदर भी एक कंट्रोवर्सी थी कि ये छोकरा कहाँ पर है, है भी कि नहीं, क्योंकि इतने लोग मरे थे उसमें एक में भी शायद हो सकता था। तो वो मीडिया भी मुझे ढूंढ रही थी, एनजीओ वगैरह वाले ढूंढ रहे थे, संस्था के लोग ढूंढ रहे थे कि ये छोकरे के बारे में कोई भी माहिती हो, अगर ये मर गया है तो भी यानी हमको पब्लिक के आगे जाहिर करना है कि भाई ये लोगों के आगे विनती कर रहा था और दंगाइयों ने इसे मार दिया, और अगर ये है तो कहाँ है, कैसा है, इससे मिलना चाहिए, इसके बारे में लोगों को, लोग जानना चाह रहे हैं इसके बारे में।
जी।
तो इस तरह से मेरे को लेके मीडिया में हलचल थी और सोशल मीडिया उसमें उस टाइम पे इतना सोशल तो नहीं था, सोशल मीडिया इतना नहीं था उस टाइम पे। तो और उसे ढूंढते ढूंढते और रिलीफ सब रिलीफ कैंपों में मेरे को एक पत्रकार ढूंढ रहे थे, उसमें टाइम्स ऑफ इंडिया के लोग भी थे और कोई फॉरेन के भी लोग थे दो तीन। और वो लोग ढूंढते ढूंढते दरिया खां गुम्मट रिलीफ कैंप गए, सालम रिलीफ कैंप आए, फिर बापू नगर रिलीफ कैंप में जब वो लोग आए तो बापू नगर रिलीफ कैंप के अंदर वो पेपर निकाल के जब उन्होंने पूछा रिलीफ कैंप में, रिलीफ कैंप में क्या 500-700 लोग रहते थे, तो उसका एक स्टेट वगैरह माइक वगैरह सब रहता था, उसमें अलाउंस वगैरह होता था।
जी।
तो मीडिया के लोगों ने उसको वहाँ का जो कर्मचारी था उसको बोला कि भाई ये बच्चे के बारे में आप अनाउंस करो, लड़के के बारे में, और कोई भी जानता हो या हो ये रिलीफ कैंप में तो वो आगे आओ हमसे बात करे। अनाउंस वगैरह हुआ तो फिर एक दो जनों ने पेपर के जरिए फ़ोटो देखा तो उसमें एक व्यक्ति ने मुझे पहचान लिया, क्योंकि बापू नगर यहाँ से आधा किलोमीटर दूर रहेगा।
हम्म।
वो लड़के ने मुझे पहचाना कि यार मैं इसको जानता हूँ और ये शायद सुंदरम नगर में रहता है, बोले रहमत नगर में।
वो लड़के को फिर वो लोग अपनी गाड़ी में बिठा के, मैं जहाँ पर वो लड़के ने बोला कि यहाँ पे वो रहता हैगा, तो वहाँ तक वो लोग आ गए। फिर वहाँ पर आके जब देखे तो जहाँ मैं रहता था वहाँ तो मुझे लोग जानते ही थे।
हाँ।
तो वो पेपर जब मेरे एरिया में बाहर निकला, लोगों को दिखाया तो लोगों ने पहचान लिया कि ये तो कुतुबुद्दीन है, बोले हम जानते हैं, बोले इसको तो हम कहाँ पर है, बोले ये। तो मैं उस वक्त नमाज़ पढ़ने गया हुआ था, तो नमाज़ पढ़ के मैं मस्जिद से बाहर निकल ही रहा था और मेरे को एक जन ने आवाज़ मार के बोला, बोले वो कुतुब इधर आओ, बोले। मैं बोला क्या हुआ यार? बोले भाई लोग तुमसे मिलने आएंगे।
हम्म।
मैं रुमाल उमाल खोल के मैं बोला खैर। अच्छा उस वक्त हमारे मोहल्ले में बहुत सारे लोग आते थे मिलने के लिए, क्योंकि काफ़ी मोहल्ला जला हुआ था, तो संस्था के लोग भी आते थे, मीडिया के लोग भी आते थे।
जी।
तो एक लाल कलर की टी शर्ट पहना था, कोई फॉरेनर था, अंग्रेज़ था कोई। उसने अपना बैग खोल के उसने पेपर निकाल के जब निकाला तो पेपर का नाम था शायद टेलीग्राफ नाम था पेपर का, दी टेलीग्राफ नाम से पेपर था।
हम्म।
उसके अंदर फ्रंट पेज के ऊपर ही पूरा एक ही पेज के ऊपर पूरा फोटो था। वो मेरे को दिखाया तो मैं भी देख के एकदम हैरत में आ गया। लगभग पाँच छः दिन की बात है।
हाँ।
मैं घबरा गया एकदम से, मैं बोला यार ये क्या मुसीबत आई अब।
कि तस्वीर क्यों छपी है?
हाँ ये यानी मैं तो सब जैसे दंगे के अंदर जो नॉर्मल होने लगते हैं ऐसे ऐसे हाल वो पीरियड में चला गया था।
हाँ। हाँ।
लेकिन अब वो तस्वीर से फिर मेरे को एकदम से यूँ हो गया कि यार मैं एकदम से फ्रंट पेज पे हूँ, पेपर अखबार अखबार के अंदर हूँ और ये क्या हो रहा है।
जी। कुछ किया ही नहीं है फ्रंट पेज पे कैसे? हाँ।
तो फिर वो मीडिया वाले से तो वो अंग्रेजी हिंदी नहीं जानता था।
हम्म।
एक हमारे एक दोस्त दोस्त क्या हमारे साथ में एक जन खड़े थे, वो हिंदी जानते थे, अंग्रेज इंग्लिश और अंग्रेजी, हिंदी और अंग्रेजी दोनों जानते थे। तो वो अंग्रेज़ से बातचीत करे उन्होंने, फिर उन्होंने ये खाली मेरे को इतना समझाया कि कुतुबुद्दीन ये भाई ये तुमसे ये जानना चाह रहे हैंगे कि यानी तुम ये हालात के अंदर से वापस कैसे निकले।
हम्म।
और तो फिर जो सच्चाई थी मैंने सब बताया, जो अभी आपको बताया उस तरीके के उस टाइम पे बताया मैंने।
हुआ क्या? हम्म। आप भी थी। जी।
फिर मेरी वो तस्वीर एक और कैमरा वैमरा निकाल के लेंस वेंस लगा के मेरी कैम तस्वीर मांगने लगा, तो मैंने उसको एक दो फिर तो मना करा।
हाँ। हम्म।
फिर उन्होंने समझाया कि मेरे को बोला कि देखो आपके बारे में इस तरह का दुनिया के अंदर एक मैसेज हैगा कि ये तस्वीर आपकी छिल ली है कि इसके बाद आप दिख मालूम नहीं है आपके बारे में कोई स्टोरी नहीं है, कोई समाचार नहीं है, कोई खबर नहीं है, तो आप हमको ऐसी तस्वीर एक दे दो ताकि हम ये लोगों के आगे शो कर दे कि भाई ये छोकरा यहाँ पर है, ये कैंप में है और नॉर्मल है, अभी धीमे धीमे रूडिंग ज़िंदगी में अपना जा रहा है, खैरियत से हैगा।
सही सलामत। जी।
मुझे भी ऐसा लगा कि मालिक ने मुझे ज़िंदगी दी है, मैं क्यों उसका ना शुक्राना अदा करूँ।
जी।
मैं बोला ठीक है यार। तो फिर मैंने दूसरी तस्वीर उसकी रिलीज़ करी, यानी उसने मेरी दूसरी फ़ोटो ली और दूसरे दिन फिर उन्होंने उनके अखबारों में, मैगज़ीनों में वो दूसरी तस्वीर को, मेरा एक 2002 का फ़ोटो और साथ में एक नॉर्मल फ़ोटो मेरा छाप के और मेरा नाम, एड्रेस वगैरह कि भाई कुतुबुद्दीन साहब मिले और अच्छा है, अभी वो उसकी तबीयत अच्छी है और नॉर्मल है, यहाँ पर रह रहा है वो।
हम्म। सर, आपने अपनी तस्वीर देखी थी, उसी दौरान ashok mochi जी की भी तस्वीर जो है बहुत तेज़ी से वायरल हो रही थी, आपने वो तस्वीर देखी थी?
नहीं, मेरे को उस तस्वीर के बारे में उस वक्त कोई जानकारी नहीं थी।
आपकी उनसे कब मुलाकात हुई?
मेरी उनसे मुलाकात एक फिर हुई थी, लेकिन उसकी कभी कहीं चर्चा नहीं हुई। हमें सब खड़े खड़े दस मिनट मिले थे, मगर हमारी जो सही मुलाकात अगर हुई तो मेरी बायोग्राफी एक केरला का शाहिद रूमी नाम से एक पत्रकार था, वो बायोग्राफी लिख रहा था मेरी।
हम्म। जी।
वो जिस दिन उस किताब को ओपनिंग करने का था तो हम लोग ने दोनों तीनों ने बैठ के ऐसा प्लान करें कि यार अपने इसको ओपनिंग किस तरह से कराएंगे।
हम्म। हम्म।
तो पहले तो यूँ आकर कुतुबुद्दीन के हाथ से कराएंगे, पर मेरे को ऐसा हुआ कि नहीं यार, मैं एक ऐसा यानी अशोक परमार को लेके काम होवे कि ताकि एक हिंदू भाइयों में भी, भाईचारों में भी, मुस्लिम भाइयों में भी, सब में एक मैसेज जावे कि भाई हम सामान्य लोग हैं, हमारे को ये सब दंगे फसाद से इससे कोई मतलब नहीं है।
हम्म।
हमारे मन में आज भी किसी के लिए कोई भेदभाव नहीं है, हम नॉर्मल थे, नॉर्मल है और नॉर्मल ही रहेंगे।
सर, जब आपने ये डिसीजन लिया कि आपको उस बुक का इनॉग्रेशन अशोक जी के हाथों करवाना है, तब तक आपने वो तस्वीर देखी थी अशोक जी की?
हाँ, देख ली थी, देख ली थी, हम मिल भी लिए थे एक बार, लेकिन वो चीज़ कहीं जाहिर नहीं हुई थी।
हाँ। हाँ। तो फिर आपके दिमाग में ये ख्याल नहीं था कि ये तो उस वक्त दंगे के टाइम पे हाथ में रॉड लेके थे और कहीं ना कहीं हमें डर है, क्योंकि उस तस्वीर को देख के ऐसा लग रहा था कि वो भी दंगाइयों में शामिल हैं।
हम्म, हम्म, मुझे मालूम था उसके बारे में, सब कुछ था, लेकिन अशोक जहाँ पे रहता है ना, वो शाहपुर नाम का एक विस्तार रहेगा और वो चारों तरफ मुस्लिम रहते हैं, वहाँ पे मेरे काफ़ी दोस्त रहते हैं।
जी।
वो लोगों से मैंने उसके बारे में थोड़ी जानकारी लिया कि यार ये दंगा ये में है, तो वो उन लोग भी बोले कि यार ये थोड़ा तेज़ दिमाग का है, गुस्से का है, बोले ऐसा कुछ है नहीं, बोले ऐसा इसके अंदर।
हम्म।
और उस घटना के बाद अशोक परमार को भी उस चीज़ का बहुत दुख था, यानी उसको कहीं ना कहीं इस चीज़ का मलाल था कि जो भी हुआ गलत हुआ और मैं इसका एक हिस्सा, बड़ा हिस्सा बन गया, बोले मैं मेरे मैं एक इसकी पहचान बना।
हाँ।
तो उसको कहीं ना कहीं मानवता उसके मन में जागी और उसको उस चीज़ का दुख हुआ। और मान इंसान उसी को कहते हैं जब किस कोई गलती अपनी एक्सेप्ट कर ले हुए या कोई गलत को गलत समझने लगे कि मुझसे ये गलत हो रहा है, तो ऊपर वाला भी माफ़ कर देता, तो हम तो इंसान हैंगे। उसको एहसास हुआ इस बात का कि जो भी हुआ था वो गलत था और आज के बाद मैं ये अहद करता हूँ कि ऐसा कभी ज़िंदगी में कोई भी हिस्से में मैं शरीक नहीं होऊंगा और मेरे साथ ये जो भी हुआ गलत हुआ। उसको एहसास था इस बात का और मैं बदले में उससे, मैं तो कुछ नहीं कर सकता था बदले में, उस, उसको दोस्ती कर सकता था और तो क्या कर सकता था।
जी।
अगर मैं उसके साथ बदले की भावना रखता तो फिर उसमें और मेरे में फ़र्क ही क्या रह जाता। तो मैं तो मेरा जो फ़र्ज़ था वो निभाया और उसको उस बात का एहसास हुआ। मेरे को आज खुशी इस बात की कि उसको गलत का गलत का एहसास तो हुआ।
हम्म।
आज एक इंसान को एहसास हुआ, आने वाले टाइम में और भी व्यक्ति को, मेरे कहने से अगर बोलने से कोई एक व्यक्ति भी सुधर जाता है दंगाइयों के अंदर से, तो मेरे तो अपने आप को भाग्यशाली मानूंगा कि किसी एक व्यक्ति को तो मैंने अपने लाइफ इंसानियत पे लाया। इससे बड़ी मेरे लिए को क्या बात होगी बहन।
सिर्फ एक आखिरी बात कि जो भी दंगा हुआ, और आज भी हम देखते हैं कि हमारे देश में हिंदू मुस्लिम के नाम पे बहुत राजनीति खेली जाती है, वोट मांगे जाते हैं, कुछ भी ऐसा मैसेज जो आप अपने हिंदू भाइयों तक एक मुस्लिम कौम की तरफ से पहुंचाना चाहते हो?
बस ये कहना चाहता हूँ बहन के मेरा नाम कुतुबुद्दीन है और मैं एक मुस्लिम धर्म से फॉलो हूँ। बस मैं सारे अपने हिंदू भाइयों से ये कहना चाहता हूँ कि यार हमको मालिक ने इंसान बनाया है और इंसान हम पहले हैं, मज़हब बाद में है। मज़हब लोगों को माँ की गोद में मिलता है, लेकिन हम माँ के जन्म से जब पैदा होते हैं तो एक इंसान की शक्ल में रहते हैं। मानवता, इंसानियत ये सबसे पहले होनी चाहिए, उसके बाद सेकंड नंबर पे अपना मज़हब आता हैगा। मैं ये कहना चाहता हूँ कि मज़हब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना। हिंदी है हम वतन के और हिंदुस्तान हमारा, ये हमारी पहचान है, ये हमारा देश है। इसको किस दिशा में ले जाना है, कैसे ले जाना है, ये हमसे बेहतर और कौन जानेगा। हम कुछ लोगों पर निर्भर क्यों हो जाते हैं? हमारी भी पूरी जिम्मेदारी बनती है इस देश के अंदर अपनी कुर्बानी देने की, अपनी बात रखने की। और हम अपनी बात को अच्छे ढंग से रखें, भाईचारे से रखें, मेल मोहब्बत से रखें। देखो मालिक हमको कहाँ से कहाँ ले जाएगा। एक कोशिश तो करके देखें हम। मैं ये कोशिश करना चाहता हूँ कि मेरी अपनी तरफ से मैं ये कोशिश कर रहा हूँ और आप लोगों से मैं ये अपील कर रहा हूँ कि प्लीज़ मेहरबानी करके आप लोग भी लोग देश को बनाने में जुड़िए, हिंदू मुस्लिम में से बाहर निकलिए और देश को बनाने में जुड़िए। अपना देश बहुत अच्छा है, अच्छे लोग रहते हैं और अच्छे लोगों के साथ बैठना उठना सीखो। मालिक चाहेगा तो सब अच्छा हो जाएगा।
मज़हब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना। सर ने कहा कि मेरे दिमाग में सिर्फ एक ख्याल आया कि जो वहाँ से हुआ वो यहाँ से ना किया जाए और इंसानियत की एक मिसाल कायम की जाए, हिंदू और मुसलमान साथ आएँ और मित्रता करके दिखाई। अपनी बुक, अपनी बायोग्राफी की जो इनॉग्रेशन है वो अशोक जी के हाथों करा के कहीं ना कहीं ये मिसाल दी कि इतना कुछ होने के बावजूद भी हमें हीनता की भावना को किनारे रख के एक इंसानियत की मिसाल पेश करनी है। 2002 में जो दंगे हुए जिनसे गुजरात दहला, आज उसके बारे में हमने व्याख्यान सुना खुद उस इंसान के मुंह से जिस पर वो आप बीती। तब से लेके अब तक 20 साल के सफ़र में भी आज भी जब कुतुबुद्दीन जी ने उस दंगे के बारे में बात की तो उनकी आंखों में वही नमी और वही दर्द दिखाई दिया जो शायद 20 साल पहले उन पर आप बीती थी। तो इसी तरीके की रिपोर्ट्स हम आपके लिए लेकर आते रहेंगे। फिलहाल के लिए इस वीडियो में बस इतना ही। देखते रहिए The Janta Live। धन्यवाद।